आज का क्वेश्चन है कि हमें Integration करना है d x upon nine x square nine x square minus sixteen का Integration करना है, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे हम डी एक्स को ऐसे ही लेंगे, नाइन को बाहर लेंगे, one by nine x square minus sixteen upon nine बन जाएगा वो, ठीक है। तो one by nine d x upon x square minus four by three का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो वन बाय नाइन को ऐसे ही रहने दो, इंटू आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए कि x square minus a square का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन टू ए, ठीक है। तो वन अपॉन टू ए होता है, तो वन बाय नाइन हो गया इंटू टू, टू फोर जा वन अपॉन टू फोर जा ए, टू टू, टू फोर जा एट इंटू थ्री अपॉन थ्री ऊपर चले जाएगा। अगर आप सेम इसे समझ नहीं पाए तो पूरा बता देना, मैं बता दूंगा। अब यहाँ तक छोड़ रहे हैं क्योंकि डाउट आएंगे तभी मज़ा आएगा, और फिर आप सोचोगे ना सब कुछ ही मैं बता दूंगा, फिर तब मज़ा नहीं आता, ठीक है। तो ये हो जाएगा यहाँ से थ्री बाई एट। अब क्यों हो रहा है, वन अपॉन टू ए आ रहा है, टू ए क्या है, three by four by three, तो आप इतना समझ ही गए होंगे। फिर log bracket x minus a three by four by three upon x plus a four by three plus c, तो three upon twenty four log bracket three x minus four upon three x plus four plus c, ये आपका आंसर है। तो कोई डाउट हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हो।